Hello friend, welcome to my channel. आज हम शरीर में कोलेस्ट्रॉल के बढ़ जाने के कुछ संकेत मिलते हैं, इसके बारे में बात करते हैं। ब्लड टेस्ट के अलावा शरीर कुछ संकेत देने लगता है, जिसके ज़रिए इस बात का अंदाज़ा खुद ही लगा सकते हैं कि कहीं शरीर में कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ तो नहीं रहा। कोलेस्ट्रॉल वसा की तरह का पदार्थ है जो शरीर की सभी कोशिकाओं में पाया जाता है। शरीर में खाद्य पदार्थों को पचाने में मदद करने और अन्य कार्यों के लिए कोलेस्ट्रॉल की ज़रूरत होती है। शरीर की हर कोशिका के जीवन के लिए कोलेस्ट्रॉल का होना आवश्यक है। चूँकि यह वसा या चर्बी युक्त होता है, इसलिए यह रक्त में नहीं मिलता और छोटे-छोटे कणों जिसे लाइपोप्रोटीन कहते हैं के रूप में संचरित होता है। यह लाइपोप्रोटीन दो तरह के होते हैं। इसे लो डेंसिटी जैसे LDL, इसे बैड कोलेस्ट्रॉल कहते हैं, जो धमनियों में ब्लॉकेज और हार्ट अटैक के लिए जिम्मेदार होता है। और दूसरा है हाई डेंसिटी जिसे HDL, इसे गुड कोलेस्ट्रॉल कहते हैं, जो शरीर को हृदय की बीमारियों से दूर रखता है। शरीर में कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ने के संकेतों में हाथ पैर में सिहरन महसूस होना हो सकता है। जब खून में कोलेस्ट्रॉल का लेवल बहुत अधिक बढ़ जाता है तो शरीर में मौजूद रक्त वाहिकाओं में अवरोध उत्पन्न होने लगता है और वे बंद होने लगती हैं। ऐसे लोगों को अक्सर हाथ और पैर में सिहरन महसूस होती है या फिर बिना किसी वजह के हाथ पैर में दर्द रहता है। ऐसा इसलिए भी होता है क्योंकि शरीर की पेरिफेरल नसों में पर्याप्त ऑक्सीजन और पोषक तत्वों से भरपूर खून नहीं पहुंच पाता। और गर्दन और सिर के पीछे वाले हिस्से में दर्द होना, अगर खून में कोलेस्ट्रॉल का लेवल बहुत अधिक बढ़ जाए तो शरीर की कुछ रक्त वाहिकाएं ब्लॉक्ड होने लगती हैं, जिससे सिर में रक्त का संचार प्रभावित होता है। इससे सिर के सर्कुलेशन पर भी असर पड़ता है और सिर के पिछले हिस्से में दर्द महसूस होने लगता है। इसके अलावा गर्दन और कंधे में भी समय-समय पर सूजन और दर्द महसूस हो सकता है। इसके अलावा असामान्य हृदय गति, जैसे कई बार एक्सरसाइज करने के बाद या तेज़ी से दौड़ लगाने या सीढ़ियाँ चढ़ने के बाद या फिर कोई भारी फिजिकल एक्टिविटी करने के बाद दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है। इसमें कोई नुकसान की बात नहीं है। कई बार स्ट्रेस, एंजाइटी या किसी दवा की वजह से भी ऐसा हो सकता है, लेकिन अगर थोड़ा सा चलने पर ही सांस फूलने लगे, थकान महसूस हो या दिल की धड़कन बहुत तेज़ हो जाए, यह शरीर में हाई कोलेस्ट्रॉल लेवल का संकेत हो सकता है।
इसके अलावा लगातार वजन बढ़ना, शरीर हमेशा से ही सामान्य वजन वाला रहा है, लेकिन अचानक बिना किसी कारण के शरीर का वजन लगातार बढ़ रहा हो और हर वक्त भारी भारी या महसूस हो तो हाई कोलेस्ट्रॉल लेवल का संकेत हो सकता है। इस लक्षण को नज़रअंदाज न करें और डॉक्टर से संपर्क कर अपना चेकअप ज़रूर करवाएँ। इसके अलावा अपनी आँखों की ऊपर वाली या फिर नीचे वाली पलकों पर पीले रंग की ग्रोथ देखी है जिसमें किसी तरह का दर्द नहीं होता। घबराएँ नहीं, इससे आपकी आँखों की रोशनी पर कोई प्रभाव पड़ेगा नहीं पड़ेगा, लेकिन यह ग्रोथ इस बात का साफ संकेत है कि खून में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा बहुत अधिक बढ़ गई है। वैसे तो एसिड या लेज़र का इस्तेमाल कर इन्हें हटाया जा सकता है, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि ये येलो कलर्ड ग्रोथ पूरी तरह से ख़त्म हो जाए तो आपको अपने कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित करना होगा। इसके अलावा कार्निया में ग्रे कलर का रिंग दिखना, आँखों में आँखों के सफ़ेद भाग जिसे कार्निया कहते हैं, इसके इर्द गिर्द ग्रे कलर का रिंग या अर्क जैसा कुछ दिखता है। वैसे तो यह स्थिति बुजुर्गों में आम बात है, लेकिन पैंतालीस साल या कम उम्र के लोगों की आँखों में अगर यह दिखे तो समझ जाएं कि कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ गया है। शरीर में कोलेस्ट्रॉल को स्वयं देख नहीं सकते, सिर्फ अनुभव कर सकते हैं। जब इसकी मात्रा अधिक हो जाती है तो हृदयघात और दिल से संबंधित अन्य रोगों की संभावना बढ़ जाती है। आमतौर पर पुरुषों के लिए 45 वर्ष और महिलाओं के लिए 55 वर्ष की आयु के बाद हृदय से जुड़े रोगों की संभावना अधिक होती है। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि अपने शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा को संतुलित नहीं कर सकते हो। इसके लिए अपनी जीवन शैली में थोड़ा बदलाव करना होता है। यदि वजन अधिक है तो इसमें कमी लाने का प्रयास करना चाहिए। भोजन में कम कोलेस्ट्रॉल मात्रा वाले व्यंजन चुनें। तैयार भोजन और फास्ट फूड से बचें। इसके साथ ही तली हुई चीज़ें अधिक मात्रा में चॉकलेट ना खाएं और भोजन में रेशायुक्त सामग्री को शामिल करें। यह कोलेस्ट्रॉल को संतुलित बनाए रखने में सहायक होते हैं। नियमित रूप से व्यायाम करने से शरीर में कोलेस्ट्रॉल की मात्रा में बढ़ोतरी नहीं होती। इसके अलावा योगासन भी सहायक होते हैं। कोलेस्ट्रॉल कम करने में प्राणायाम काफ़ी सहायक सिद्ध हुआ है और धूम्रपान से कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है। कोलेस्ट्रॉल का चिकित्सकीय उपचार भी संभव है। कोलेस्ट्रॉल की अधिक मात्रा से पीड़ित व्यक्तियों हेतु कई तरह के उपचार संभव है, पर इस पर आरंभ से नियंत्रण करना ही इसका सबसे बढ़िया उपाय है।
कुछ अध्ययनों से पता चला है कि हरी और काली चाय कोलेस्ट्रॉल के स्तर को घटाने में कारगर है। जो लोग ज़्यादा चाय पीते हैं, उनमें कोलेस्ट्रॉल भी कम होता है और स्वास्थ्य संबंधी अन्य समस्याएँ भी कम होती हैं। हरी और काली चाय में जो प्राकृतिक रूप से कुछ रसायनों का मिश्रण होता है, उनसे कोलेस्ट्रॉल काफ़ी कम हो सकता है। इसके लिए हरी चाय अकेले काफ़ी नहीं है, बल्कि उसके साथ निम्न वसा आहार भी लिया जाए तो दिल के दौरे का खतरा कम हो सकता है। तो फ्रेंड, इस तरह से स्वास्थ्य से जुड़ी बातें इतनी ही और बातें हम मेरे आने वाले वीडियो पे करेंगे। तब तक के लिए आप चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें।